दो प्रकार के तट हैं, सपोज करिए ये तट वन है और ये तट टू है। तो ये दो प्रकार के तट मैं दिखा रहा हूँ, इसमें आप ध्यान से आप देखिएगा कि यहाँ पर यहाँ पर क्या है, आपकी जो, जो यहाँ पे जो तरंगे आ रही हैं इस समुद्र में, यहाँ पर भी आपका ये समुद्र है, ये आप कुछ देखने और समझने की कोशिश करेंगे और जब मैं समझाऊंगा तो आपको आपको दो वेवलेंथ नज़र आती हैं, शॉर्ट वेवलेंथ और लॉन्ग वेवलेंथ। इस पिक्चर से समझ में आ रहा है। कभी आपको यहाँ पर एक छोटा सा सैंड बार जिसको डूबा हुआ रहता है उसको बैंक कहते हैं, लेकिन जैसे ही ऊपर आ जाता है तो इसको अपतटीय रोधिका या सैंड बार कहा जाता है। तो यहाँ पे दो प्रकार के वेव आप देख सकते हैं कि एक छोटी वेवलेंथ का तरंग दैर्ध्य का रहेगा और एक बड़ी तरंग दैर्ध्य का रहेगा। उसके अनुसार से विभिन्न चीज़ों के निर्माण में हेल्प होता है। तो एक पिक्चर दिमाग में आपको रहेगा, फिर जो मैं अभी दिखाने जा रहा हूँ उससे आपको और भी क्लियर हो जाएगा। तो ये आपने देखा कि एक शॉर्ट वेवलेंथ है और एक लॉन्ग वेवलेंथ है और इसमें कुछ प्रकार के निर्माण की प्रक्रिया चल रही है। जब शॉर्ट वेवलेंथ होगा, आप इस चीज़ को ध्यान रखें कि शॉर्ट वेवलेंथ कहने का मतलब है कि यहाँ पर जो वेव्स बनेंगे वो बड़े छोटे-छोटे वेव्स बनेंगे और इनकी वेवलेंथ जो है ना छोटी-छोटी है। जब ये शॉर्ट वेवलेंथ है तो ये जब तरंगे आएंगी तो काफ़ी तेज़ी से आती हैं शॉर्ट वेवलेंथ, और जो शॉर्ट वेवलेंथ वाली होती हैं उनमें ऊर्जा ज़्यादा तेज़ होती है। तो ये जो है तट वन में जो है छोटी तरंग दैर्ध्य की धाराएं, छोटी तरंग दैर्ध्य हैं, छोटी तरंग, ये शॉर्ट वेवलेंथ वाली हैं, शॉर्ट वेवलेंथ। और जो शॉर्ट वेवलेंथ होगा, जिसमें शॉर्ट वेवलेंथ उसमें फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होती है। तो आप जो छोटे वेवलेंथ होते हैं तो जब भी आप जानते हैं कि आपने कभी सुना होगा कि वेवलेंथ कम हो गया, फ्रिक्वेंसी ज़्यादा हो गई, ये दोनों अपोजिट होते हैं। मतलब कि फ्रिक्वेंसी आप ऐसे वेवलेंथ में आप बोलेंगे कि ये एक वेवलेंथ हो गया, दो क्रेस्टों के मध्य की दूरी या श्रृंग बोलेंगे, और दो ये ट्रफ है नीचे वाले के मध्य की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहा जाता है। तो मान लीजिए कि जब लंबा तरंग दैर्ध्य होगा, लंबा तरंग दैर्ध्य होगा, तो हमने ये कहा कि ये एक तरंग दैर्ध्य और ये दूसरा तरंग दैर्ध्य। मान लीजिए एक सेकंड में दो ही तरंग दैर्ध्य हो सके, इसका मतलब फ्रीक्वेंसी दो है। तो जब एक वाइब्रेशन होने में केवल दो वाइब्रेशन एक सेकंड में हो रहा है तो इसका तरंग दैर्ध्य तो लंबा है, तरंग दैर्ध्य लंबा है, लेकिन फ्रीक्वेंसी क्या है, नंबर ऑफ वाइब्रेशन, जो दोलन जो एक समय एक सेकंड में जितनी दोलन हो जाए उसी को बोला जाता है फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति। तो यहाँ पर आप क्या देखेंगे कि फ्रीक्वेंसी यहाँ पे दो ही है पर सेकंड, लेकिन इसी की हम, इसी को हम यदि बोल दें कि यहाँ पर ऐसे ऐसे आ जाए तो पर सेकंड मैंने बोला कि यहाँ पे पंद्रह हो गए, पंद्रह, तो वेवलेंथ जब छोटा हो गया, यहाँ पे वेवलेंथ दोनों के दो क्रेस्टों के श्रृंगों के बीच की दूरी क्या हो गई, दो कंसेक्यूटिव श्रृंगों के बीच की दूरी, लगातार श्रृंगों के बीच की दूरी को हम तरंग दैर्ध्य कहते हैं। और ये छोटी हो गई तो इसका मतलब है पंद्रह है, तो पंद्रह जब हो जाएगी तो फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी, और जब फ्रीक्वेंसी आवृत्ति पंद्रह आवृत्ति होगी ना, वेवलेंथ छोटा तो आवृत्ति ज़्यादा, और यदि आवृत्ति ज़्यादा है तो ऊर्जा भी ज़्यादा है। शॉर्ट वेवलेंथ हाई एनर्जी, जैसे सूर्य की तरफ से भी जो रोशनी आती है वो शॉर्ट वेवलेंथ में आती है, उसमें ऊर्जा बहुत होता है। तो short wavelength high energy, short wavelength high energy और लॉन्ग वेवलेंथ लो एनर्जी, ये आप जानिएगा। तो ये तट टू हमने ये देखा, इसमें क्या है, छोटी तरंग दैर्ध्य शॉर्ट वेवलेंथ, तो इसमें क्या होगा, ऊर्जा क्या रहेगी, ऊर्जा ज़्यादा, या इसमें हम लोग लेंगे ऊर्जा की अधिकता। जब ऊर्जा की अधिकता होगी तो ये बहुत तेजी से जाएंगे और बहुत सारे आएंगे, और इस यहाँ पे तटीय क्षेत्र को, तटीय क्षेत्र को क्या करेंगे, अप्रदित करेंगे, और अप्रदित करके तटीय क्षेत्र से अप्रदित करके यहाँ पर इस जगह पर अप्रदित करके यहाँ पर कुछ अवसादों को लाकर जमा करते जाएंगे, कुछ अवसादों को लाकर जमा करते जाएंगे। तो छोट जब हमने बोला तरंग दैर्ध्य, दोबारा हमने बोला तरंग दैर्ध्य यदि तेज होगा, तरंग दैर्ध्य यदि तेज होगा, अरे सॉरी शॉर्ट वेवलेंथ यदि छोटी होगी और ऊर्जा ज़्यादा होगी तो तटीय क्षेत्र में अपरदन होगा। तटीय क्षेत्रों में क्या होगा, अपरदन होगा। तो ऊर्जा ज़्यादा और अधिकता, तो हमने इसके बेसिस पे बोला तटीय क्षेत्र में अपरदन, परंतु तट के समीप क्या होगा, तट के समीप निक्षेप, तट के समीप निक्षेप होगा। तो तट के समीप, तट के समीप निक्षेप, तट के समीप क्या हो रहा है, जो यदि छोटी तरंगे होंगी, शॉर्ट वेवलेंथ होंगी, ऊर्जा ज्यादा होगा, तो ये तटीय क्षेत्र में क्या करेंगे, अपरदन करके। यही एक क्वेश्चन पूछ लिया गया था बेटा कुछ मेंस में ऐसा ही, तो बच्चों को जब ये जानकारी, छोटी छोटी जानकारी नहीं रहती है तो वो उसका आंसर देने में बोलते हैं मैंने तो किताबों में पढ़ा ही नहीं। तो लेकिन आप ये बेसिक जानकारी है कि वेवलेंथ ज़्यादा होगा, क्योंकि आपने क्लास टेंथ में भी एक पढ़ा होगा E equals to H mu. Frequency मतलब है ऊर्जा जो है फ्रीक्वेंसी अर्थात आवृत्ति के समानुपात है। यदि आवृत्ति ज्यादा तो ऊर्जा ज्यादा, आवृत्ति मतलब फ्रीक्वेंसी ज्यादा तो ऊर्जा ज्यादा, फ्रीक्वेंसी कम तो ऊर्जा कम। तो ये एक प्लैंक्स कांस्टेंट, एच जो है प्लैंक्स कांस्टेंट है। तो हमें ये क्या मिल गया कि E is directly proportional to mu. ये क्लियर है आपको? पहले ये मुझे सभी बताएं, क्या ऊर्जा फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी तो ऊर्जा ज़्यादा होगा, ये आपको क्लियर है? और जब फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी तो ऊर्जा ज़्यादा होगा, और फ्रीक्वेंसी जब बहुत ज़्यादा बनेगी तो इसका मतलब है कि तरंग दैर्ध्य या वेवलेंथ शॉर्ट होगा। सबको ये क्लियर है? Yes, it is clear to all of you. सभी बच्चों से पूछा हूँ जो बच्चे बैठे हैं अभी क्लास में, ऑनलाइन क्लास में, आप अपने अपने घर पे वर्चुअली बैठे, मतलब आप अपने घर पे बैठे हैं बट वर्चुअली तो क्लास है, तो क्या आपको बस बेटा जब जवाब दोगे तो ही आगे बढ़ सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पर ही छोटी छोटी ऐसी बातें हैं। हमने क्या बोला, ऊर्जा ज़्यादा कब होगा? जब फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी। फ्रीक्वेंसी का मतलब है कि ऐसा ऐसे, तो जब ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी तो वेवलेंथ ऑटोमेटिकली छोटा हो जाएगा। शॉर्ट वेवलेंथ मतलब फ्रीक्वेंसी ज़्यादा, शॉर्ट वेव मतलब फ्रीक्वेंसी ज़्यादा, और फ्रीक्वेंसी ज़्यादा तो ऊर्जा ज़्यादा। तो जब छोटी तरंगे होंगी तो क्या होंगी? छोटी तरंगे होंगी तो ऊर्जा ज़्यादा होगा। छोटी तरंगे होंगी तो ऊर्जा के ऊर्जा क्या होगा? ज़्यादा होगा। तो आपको तटीय क्षेत्र के समीप अपरदन होगा। यहाँ पर चलिए, सो तट के समीप निक्षेप होने लग जाता है। यदि छोटी तरंग दैर्ध्य होंगी, ऊर्जा ज़्यादा होगा, ऊर्जा ज़्यादा होगा, तटीय क्षेत्र में अपरदन होगा और तटीय तटीय तट के समीप निक्षेप होगा। और निक्षेप में दो चीज़ें बनेंगी, एक बनेगा बैंक और दूसरा बनेगा अपतटीय रोधिका, अपतटीय रोधिका, अर्थात ऑफशोर, ऑफशोर सैंडबार। दो चीजें बनेंगी। तो ये जो है आपको हमने क्या बोला, जब तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ छोटी होंगी तो ऊर्जा ज़्यादा होगा, तट पे अपरदन ज़्यादा होगा और तट के समीप निक्षेप होगा। और जब ये समीप, ये जो उठ गया, ये जो उत्थित, उत्थित कुछ उच्चावच समुद्र के तल पर बना महाद्वीपीय मग्न तट पर, कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे, और ये डूबा हुआ हो तो इसको क्या बोलेंगे, बैंक। इसको क्या बोलेंगे, ये बैंक बन गया। लेकिन और जैसे मैं आपको, लेकिन जैसे आपका जो तट है, ये मान लीजिए कि आप ये लैंड पाथ है, स्थल भाग है, और स्थल भाग के सा-, सामने ये आपका समुद्र है, लेकिन इस समुद्र में जो बैंक है ये महा, और यही समुद्र स-, न, सब तट के समीप जो है वहाँ पे महाद्वीपीय मग्न तट होता है। और ये जो बैंक है वो क्या है, उठ, उठ रहा है लेकिन समुद्र सतह से ऊपर नहीं आया है, समुद्री सतह से ऊपर नहीं आया तो छुपा हुआ है। लेकिन इसके वजह से बैंक जो बनता आता है, जो बैंक का निर्माण हो जाता है, जैसे आपने सुना होगा कि यूएसए के पास, यूएसए के पास ग्रैंड बैंक है जहाँ पे मछलियों का उत्पादन ज़्यादा होता है, ऐसा आप सुने होंगे। और इंग्लैंड के पास वहाँ पर जो नॉर्थ सी है वो डॉगर बैंक है वहाँ पर। तो ये बैंक क्या है, बहुत छिछला जगह है, और जहाँ जितना ज़्यादा छिछला होता है वहाँ पर मछलियों की संख्या ज़्यादा होती है, कि म-, मछलियाँ जो है कम गहराई पे, क्योंकि सूर्य की रोशनी से आकर वहाँ पे भोजन अच्छा बनता है, सूर्य की रोशनी ज़्यादा अंदर तक नहीं जाता है। तो जो वहाँ पे फाइटोप्लांकटन भोजन बनाने के लिए जो उत्पादक है, फाइटोप्लांकटन पादप प्लवक, वही भोजन बनाता है। समुद्र में भोजन बनाने वाला पादप प्लवक है, तो वो जब अच्छे से रोशनी आती है तो बना लेता है। जहाँ पे छिछली गहराई होगी तो उस भोजन को खाने के लिए बहुत सारी मछलियाँ आ जाती हैं। तो यही है कि पादप प्लवक को खाने के लिए वहाँ पे बहुत सारी मछलियाँ, और बैंक का मतलब है छिछला समुद्र। महाद्वीपीय मग्न तट था ऑलरेडी, वो समुद्र छिछला है, लेकिन इसको और छिछला बना दिया, किसने बना दिया, बैंक ने। और बैंक जहाँ पे बन जाता है, जहाँ पर यदि आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, बैंक बन गया। ये है आपका बैंक, ये आपका बैंक है। इसको भी मैं तट वन ही बना देता हूँ फिलहाल, तट वन ही। ये आपका बैंक बन गया। और यदि मैं यहाँ से स-, कोई हवाई जहाज, समुद्री जहाज आएगा तो त-, बैंक वाले क्षेत्र में आएगा तो शायद इसके चांसेस है कि टकरा कर टूट जाए।
जहां पर बैंक होगा, समुद्र के आसपास जहां पर बैंक होगा तो वहां पर शायद वो आकर टकराकर टूट जाए, तो इसलिए बैंक जो होता है वहां पे परिवहन के लिए अच्छा नहीं होता है। मधुर समुद्री मछलियों के लिए तो अच्छा है, वहां पर काफ़ी अच्छा होगा, लेकिन बड़े समुद्री जहाज के लिए अच्छा नहीं है। तो ये परिवहन के लिए बैंक जो है अच्छा नहीं माना जाता है। तो हमने पहला तो देख लिया कि यहाँ पर क्या बना, बैंक देखा। बैंक क्या है, एक छिछला छिछला समुद्री सतह निर्माण में, छिछला समुद्री सतह निर्माण में सहायता करता है, छिछला बनाने में, ठीक है। और ये समुद्री सतह पर उठा हुआ, समुद्री सतह पर सम, समुद्र तट के समीप समुद्री सतह पर क्या है, उठा हुआ बट डूबा हुआ। तट के समीप, तट के समीप, तट के समीप समुद्री सतह पर, समुद्री सतह पर उठा हुआ परंतु समुद्र जल के, समुद्र जल के नीचे, समुद्र जल के नीचे डूबा हुआ, समुद्र जल के नीचे क्या है, डूबा हुआ। तो यहाँ पर आपने डूबा हुआ है, यहाँ पे मछली का जो उत्पादन है अच्छा होगा लेकिन परिवहन के लिए अच्छा नहीं होगा। तो कम गहराई जो उसने बना दी, कम गहराई मछली उत्पादन के लिए के लिए क्या है, अच्छा। लेकिन हमने अगला बोला मछली उत्पादन के लिए अच्छा है लेकिन परिवहन के लिए, परिवहन और कौन सा समुद्री परिवहन के लिए क्या है, सही नहीं है। तो ये बैंक के बारे में जान गए। कारण क्या है, डूबा हुआ है, तो इस कारण से क्या है, समुद्रों को पता होना चाहिए कि किस जगह पर क्या, इस जगह पतन बनना चाहिए इस रास्ते में, तो आपको नहीं बनना चाहिए। तो वो आपने देख लिया कि जब तटीय क्षेत्रों में, जब तटीय क्षेत्रों में यदि जो अत्यधिक ऊर्जा वाली, अत्यधिक ऊर्जा वाली तरंगे आएंगी तटीय क्षेत्रों में, यदि अत्यधिक ऊर्जा वाली तरंगे आएंगी तो वो क्या करेंगी, तरंगों तटीय क्षेत्रों को अप्रदित करेंगी और तट के समीप बैंक का निर्माण करेंगी, बैंक का निर्माण करेंगे, और उसके बारे में समझा दिया। और जब छोटी तरंगे और अत्यधिक ऊर्जा वाली आती हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं ये अत्यधिक अत-, बहुत सारे फ्रीक्वेंसी आ रहे हैं और ये अपरदन करके, अपरदन करके।